दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Number System के Top 5 क्वेश्चन जो All कंपीटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें जो ये संख्या दी गई है इसमें हमें इकाई का अंक देखना है, तो करते हैं। जो हमारे नंबर्स है ये वाले, इसकी हमें इकाई की संख्या लिखनी पड़ेगी। तो पहले है हमारे सात और दूसरे की है वन। ये पावर वाली इकाई नहीं देखनी है हमें, तो इसकी गुना करने पर जो हमारा आएगा वो आता है सेवन। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है वो हो गया हमारा सेवन, वो है हमारा सेवन। अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन भी सेम ऐसा ही है, उसके भी हमें इकाई की संख्या देखनी पड़ेगी। तो हमारा इसका आंसर सीधा सीधा हो गया है दो, दो इसका आंसर हो गया। अब करते हैं हम तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है हमारा प्रथम बीस विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा, यानी जो हमारी प्रथम बीस विषम प्राकृतिक संख्याएं हैं उसका योग क्या होगा। तो इसका फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर। एन की जगह एन होता है हमारा, एन होता है हमारा नंबर्स जो हमें दिया होता है, एन होता है हमारा नंबर और हमें उसका स्क्वायर करना होता है। तो हो गया टू टू जब फोर, तो हो गया हमारा ये इसका आंसर चार सौ। तो इसका जो आंसर आया है हमारा वो हो गया है हमारा चार सौ, चार सौ इसका आंसर है। अब करते हैं चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन है प्रथम पच्चीस सम संख्याओं का योग क्या होगा, यानी कि जो हमारी प्रथम पच्चीस संख्याएं हैं उसका योग क्या होगा। उसका भी फॉर्मूला होता है, योग निकालने का फॉर्मूला होता है, जो सम संख्याओं के लिए योग निकलता है उसका फॉर्मूला होता है n in bracket n plus one. इस प्रकार से ये फॉर्मूला होता है। एन की जगह पर मैंने आपको अभी बताया है एन जो होता है हमारे नंबर्स होते हैं, तो हमारे उसके नंबर्स क्या है पच्चीस, तो कर देंगे इसकी मल्टीप्लाई पच्चीस इंटू पच्चीस प्लस वन, तो हो जाएगा पच्चीस इंटू छब्बीस, ये हो गया। अब जब हम पच्चीस और छब्बीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा छः सौ पचास, जो इसमें ऑप्शन में दिया गया है। तो हमारा जो आंसर आएगा छः सौ पचास आएगा। ये हो चुका है हमारा। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है फाइव वाला कि प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याओं का योग होगा, यानी जो प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याएं हैं उसका योग क्या होगा, इसमें भी निकालते हैं। इसमें भी हमारे चार ऑप्शन हैं, इसमें से भी एक ऑप्शन हमारा जो होगा वो आंसर होगा। सबसे पहले हम प्राकृतिक संख्या लिख लेंगे, एक दो तीन डैश डैश हंड्रेड, यह हमारी हंड्रेड प्राकृतिक संख्या है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है n in bracket n plus one upon two. तो अब इसमें भी हम संख्या रखते हैं, एन का मान है हमारा हंड्रेड और इसका भी मान है हमारा hundred plus one upon two, ये हो गया। तो हो जाएगा हंड्रेड इंटू One hundred one upon two, two से पचास बार कैंसिल हो गया और अब बचा हमारा fifty into one hundred one, ये हो गया। अगर हम इसकी मल्टीप्लाई करते हैं तो हो जाएगा हमारा, तो हमारा आ जाएगा पाँच हज़ार पचास। ये हमारा आंसर में है, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा इसका डी आंसर हो जाएगा। ऐसे ही All कंपीटेटिव एग्जाम के टॉप क्वेश्चन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।